नमस्कार दोस्तों, मैं पंकर्च कुमार आज बात तंबाकू पदार्थों की W.H.O.N.E. के विश्वास संगठन ने एक रिपोट जारी की है जिसके मुताबिक दुनिया भर में हर साल करे सतर लाख लोगों की मौत तंबाकू पदार्थों के सेवन की वज़ा से होती है वहीं भारत में हर साल करीग 10 लाख लोगों की मौत तंबाकू पदार्थों के सेवन की वज़ा से होती है आप जानकर शायद आश्चरी करें कि 300 सिगरेट बनाने के लिए एक पिड़ को काट दिया जाता है आज हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे facts बताएंगे जो आपके रोंटे खड़े कर देंगे तो आईए देखते हैं ये वीडियो तंबाकु सेवन से दुनिया भर में हर साल करीब 70 लाख लोगों की मौत हो जाती है यानि कि दुनिया भर में हर घंटे 800 लोगों की मौत तंबाकु पदार्थों के सेवन की वज़ा से होती है भारत में हर साल करीब 10 लाख लोगों की मौत तंबाकु की वज़ा से होती है प्रत्षत पुरुष और 20 प्रत्षत महिलाईं तंबाकू पदार्थों का सेवन करते हैं विश्वास संग्ठन यानि की WHO के एक रिपोर्ट के मुताबिक साल 2050 तक दो अरब 20 करोण लोग तंबाकू पदार्थों का सेवन कर रहे होंगे भारत में 6 करोण 37 लाःतिय चबाने वाले तंबाकू पदार्थों का सेवन करते हैं वहीं 6 करोण 89 लाःतिय धुम्रपान करते हैं चार करोन तीस लाख लोग ऐसे हैं भारत में जो चबाने वाले और धुम्रपान दोनों तरह के तंबाकू का सेवन करते हैं भारत में हर पांचवी मौत तंबाकू की वज़ा से होती है आपको जानकर आश्चर होगा कि 300 सिगरेट बनाने के लिए एक पेड़ काटा जाता है दुनिया भर में हर रोज करीब 1500 करोन सिगरेट खरी दे जाते हैं डव्यो के मताबिक साल 1962 से 2002 के बीच 68000 हिक्टेर जंगल काटे गए तंबाकू की खेती की वज़ा से दुनिया भर में 14 प्रत्रत बच्चे स्कूल नहीं जा पाते हैं इसलिए अगर आपको सौस्त रहना है तो तंबाकू पदार्थों का सेवन तुरंद बंद करें अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें